Hello everyone, अब यह Java 3 से हम कर रहा है, यह part 2 video है, first part में हमने method और functions को 50% या 60% हमने cover कर लिया था, हम समझ गे थे methods, functions क्या होते हैं, और किस तरीके से function call होता है, किस तरीके से function create होता है, call होता है, अब इस वीडियो में further दो examples लेंगे, जिससे हम और अच्छे से function को समझ पाएंगे, चे कौन सा program करा था, देखे, कि मैंने यहाँ पर करा था, कि देखे, स्नेहा मैंने यहाँ पर एक अपना print, अपना जो मेरा printing statement है, उसमें मैंने स्नेहा लिखवा दिया, और मैंने जब भी उसका काम ही दे दिया, कि आप जब भी आपको call करेंगे, function को call करेंगे, तब आप स्नेहा print कर देना, लेकिन अब मैं यहाँ पर चाहती हूँ, कि अब मैं ऐसा कोई function create करूँ, जिसमें मैं नाम input में दूँ ठीक है, और उसके बाद जब भी मैं input में कोई नाम दूँ तो वो नाम आए, ठीक है, जब भी नेहा ही हो, यहाँ पर कोई name करके हमें input दे दूँ, और जब कोई भी name input में दूँ, टर्मिनल पे कोई भी input दूँ में नाम में है, तो वो नाम ही आए, तो अब देखो उसे कैसे करता है, देखो, सबसे पहले मैं क्या करूँ कि बहुत सिंपल है, हमको कुछ process जो सब में सेम होते है, वो करने है, सबसे पहले आप function define करेंगे, function कहां पर define करेंगे, function public class, main class जो है उसमें करेंगे, define function, अब यहां पर देखे, मैंने function define कर रहा है, public static void, और give name, give name करके मैंने function define कर रहा है, अब इसके अंदर मैंने parameter पास किया हो है, name कर, ठीक है, और name किस type का है, string type का है, ठीक है, तो जब यह parameter पास करेंगे, तो आपको उसका type भी लिख ना होगा सामने, ठीक है, पहले आप उसका type लिखेंगे, फिर आप उस parameter को पास करेंगे, अब देखे, give name का एक function मैंने define करा, और उसका parameter पास कर दिया, name करके, और उसका type है string, अब देखे, अब आते हम इसके अंदर की उस function को तो मैंने बना दिया function यह है, ठीक है, उसको काम भी बतायाने, उसको काम किया करना है, देखे, लास्ट वीडियो मा हमने गया कर दिया था, हमने उसको direct यह बोल दिया था, कि तुम्हारा काम है, बस नहा को प्रेंट करवाना है, लेकिन, अब हम यह कर रहे हैं, कि हम उसको name करके, हम बोल देगे, कि आपको name को प्रेंट इसमें कोई पर्टिकुलर नाम नी है आपको जो भी नेम वाले पैरामेटर के अंदर जो भी हम नाम पास करेंगे न वो प्रिंट करवाना है ठीक है कोई एक नाम नी प्रिंट करवाना है हमने नेम का एक पैरामेटर ही क्रियेट कर दिया है और उस पैरामेटर को पास कर दिया यहाँ पर print करवाने के लिए, अब देखे हमने function define भी कर दिया है, उसको उसका काम बता भी दिया है, अब हमें क्या करना है, function call करना है, ठीक है, अब देखे, अब जो हमारा main function है, उसके अंदर हम अपना function call करेंगे, हमारे function का नाम give name करके है, तो give name मैंने लिख दिया, और यहा कितने भी नाम pass कर सकते हैं, जैसे कि आगर मैंने शिवांच कर रहा है, अब देखे, output कैसे आएगा, output आएगा, शिवांच आगे, असने आगई, रोली आगई, रवी आगई, ठीक है, तो यह ऐसे काम करेगा, ठीक है, यहाँ पर मैंने name प्रिंट नहीं होगा, name एक parameter है, जि सबसे पहले हम अपना एक function define करेंगे, ठीक है, function को नाम देंगे, उसके अंदर एक parameter देंगे, ठीक है, उस parameter को हम यहाँ पर प्रिंट करवाना चाहते हैं, या उस parameter पर जो भी हम काम करवाना चाहते हैं, वो काम के section में आ जाएगा, block में आ जाएगा, ठीक है, उसके बाद हम करेंगे, उस function को call करवाएंगे, ठीक है, और उस function को call करेंगे, और function को call करके, यहाँ पर जो parameter हमने नाम पास कर रहा था, नाम पास कर रहा था, उसके अंदर जो भी हम को नाम प्रिंट कर आना है, वो इधर आ जाएगा, ठीक है, ठीक है, अब देखे हम दूसरी example पर आते है Suppose कि मुझे एक ऐसा function create करना है, जो कि इन ही दो variables को add करें, ठीक है, some function create करना है, तो उसके लिए मैं कहा करूँ कि सबसे पहले function define करना है, function का define होता है, function define होता है, main class में, तो अब यहाँ पर देखें, यहाँ पर यह देखें, मैंने कर रहा है ना, public static void, अब num sum करके मैंने एक function define कर रहा है, ठीक है, मैंने num sum एक function बना दिया, ठीक है, उसके अंदर आप मैंने दो parameter पास किया है, अब जो number add करवाने है, तो दो parameter पास कर दिया, a और b, और दोनों parameter के आगे पीछे उसके data types लिख रहे है, किस type का parameter है, वो integer type का है, ठीक है, अब यहाँ पर नाम तो दे दिया function को लेकिन function को बताना पड़ेगा, उन्हें काम क्या करना है, तो function के इस block के अंदर हम आए, अब यहाँ पर हम यह करेंगे, यहाँ पर हमने एक variable बना दिया, random एक variable बना दिया, sum करके, उस sum variable के अंदर मैंने a और b को add करके, आप sum में डाल दो, मतलब जब भी a plus b होगा, a plus b value क sum के अंदर डाली न, बस sum को प्रिंट करवा दो, पहले a plus b को sum करके, sum में डाल दो और sum उसके बास sum जो हमने, हमारा variable है, उसको प्रिंट करवा दो, यह आपने बता दिया, नाम बता दिया, define कर दिया, काम बता दिया, अब हम इसे call भी कराएंगे, तो हम call कराते है, हम call कराते ऐने इन फंक्šन के अंदर मेंप्शन के अंदर हम क्या करेंगी जो मेरा लिख नाम निए और बेटेंटव करेंद एल्यार और फाइडव धसकिसश्य ku जब हम्ना वरैबल मेरीरिवल इन एक निया विरीवल मेरसम ना दिया तो उसके आगे भी अब इसमें कितनी a plus b value डलेगी देखें इंटीजर a डलेगा इंटीजर b a हमारा किस टाइप का है इंटीजर टाइप का है number टाइप के 1,2,3,4 है न b हमारा 1,2,3,4 टाइप का है तो जो हमारे sum पे value जाएगी तो यहाँ पर इंट लिखना जरूरी है इंट sum equals to a plus b ठीक है अब आप समझ गए अब हम मैं क्या करूँगे यहाँ पर जब मैं अपना function कॉल करवाया है ना नमसा मेरा function से कॉल कर आया और 10 और 5 से में दो value पास कर दी तो output में गया 15 आगा 10 प्लस 5 15 यहाँ देखे आउट पर 15 है तो I hope आप समझ गए होंगे मारे function क्या होता है function को किस तरीके से define के जाता है किस तरीके से call किया जाता है यहाँ कैसे हम उसको प्रोग्राम में अपलाए करें यहाँ कैसे हम अलग अलग प्रकार के बहुत अलग अलग different functions हम बना सकते है और maximum time हम जब हम coding करेंगे ठीक है जब हम professionally coding करेंगे अब देख हम एक काम करना है न professionally काम करना है तो हम क्या करेंगे हम अपने ही method और अपने ही function बना रहे होंगे ठीक है अब next video में हम एक program create करेंगे अपने जो हमने basics जावा हमने समझ लिया उस पर आप next video में proper program आएगा